दोस्तो क्या आपको पता है कि WhatsApp status, contact or selected contact list को दिखाया जा सकता है जैसे आपको अपने WhatsApp पर जानी है, वहाँ पर आपको search engine के बगन में 3 icons मिलेगा उस पर click करना है, वहाँ से setting पर जाना है और setting पर जाने के बाद आपको अपना account खोलना है और account से privacy पर जाना है, वहाँ आपको status option मिलेगा, उस पर click करना है, आपको 3 options मिलेंगे सबसे पहला my contacts, अगरे आप उस पर select कर देते हैं, तो आपका status आपके contact के हर people के साथ share हो जाएगा अगर my contact accept पर click करके, आप यहाँ से कुछ selected people से अपना status hide करा सकते हैं, जैसे मैं यहाँ एक दो को hide कर देता हूँ और यहाँ right click पर tick कर देंगे, वहाँ से आपका उस people से hide हो जाएगा status, और third option है, only share with का, उस पर click करके, आप किसी friends के साथ, किसी relatives के साथ, special share कर सकते हैं और वहाँ click करने के बाद, आप done पर click कर देंगे, तो आपका update हो जाएगा, so thanks for watching, please like this video and subscribe to information power